ओम शांति। मातेश्वरी जी के अनमोल महावाक्य हैं, याद का तैलुक अर्थात संबंध है ज्ञान से। याद का संबंध है ज्ञान से। ज्ञान के बिना याद यथार्थ नहीं। ज्ञान से ज्ञान के बिना याद यथार्थ नहीं रह सकती। पहले पहले मनुष्यों को अपने सुखी जीवन बनाने के लिए कौन सी मुख्य पॉइंट बुद्धि में रखनी? पहले तो ये मुख्य बात समझनी है कि जिस परमात्मा बाप की हम संतान हैं, उस बाप की याद में हर समय श्वासों श्वास उपस्थित रहे। उस अभ्यास में रहने की पूर्ण रीति से कोशिश करनी है। अब श्वासोश्वास का मतलब है लगातार बुद्धि योग लगा रहे, जिसको निरंतर योग, अटूट अजपा जाप याद कहा जाता है। ये कोई मुख से जपने वाला नहीं है और ना कोई मूर्ति को सामने रख उसका ध्यान करना है, परंतु ये बुद्धि योग द्वारा याद रखनी है कि अब वो याद भी निरंतर तब रह सकेंगी जब <coughs> परम आत्मा का पूरा परिचय हो, तभी तो ध्यान पूर्ण लग सकेगा। परंतु परमात्मा तो गीता में साफ कहते हैं, ना मैं ध्यान से, ना जप से, ना तप से मिलता।
और मेरी सूरत को सामने रख उसका ध्यान करना है, परंतु ज्ञान योग द्वारा परमात्मा को पाना है। इसलिए पहले चाहिए ज्ञान। ज्ञान बिगर याद कायम रह नहीं सकेगी। याद का ताल्लुक है ही ज्ञान से। अब ज्ञान से चाहे मन से कल्पना करें या बैठकर दर्शन करें, अगर उस देखी हुई चीज का भी पहले ज्ञान होगा तभी तो बैठकर देख सकेंगे, तभी योग और ध्यान में ठीक लग सकता है। इसलिए परम पिता परम आत्मा कहते हैं, मैं कौन हूं, मैं कौन हूं, मेरे साथ कैसे योग लगाना है, उसका भी ज्ञान चाहिए। ज्ञान के लिए फिर पहले संग चाहिए। अब ये संग ज्ञान की पॉइंट बुद्धि में रखनी है। ये सब क्या है? संग कैसे बनेगा कि बाबा की श्रीमत की अंगुली पकड़कर सारा दिन चलना है। अब भाई बहन कहते कहाँ है बाबा? अरे भाई बाबा की अंगुली पकड़ो, ये श्रीमत है उस बाबा की अंगुली जिस पर चलकर आपने अपना भविष्य श्रेष्ठ रचना है। अब ये सब की पॉइंट बुद्धि में रखनी है, तब ही योग ठीक लग सकेगा। अच्छा, ओम शांति।
ओम शांति। और विस्तार से जानने के लिए विश्व में 140 देशों में प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें या 9213106986 पर केवल टेलीग्राम करें और 9650692270 पर केवल ब्राह्मणों के ब्राह्मणों के लिए सच्चाई जानने के लिए केवल व्हाट्सएप फोन में। ओम।